हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करते हैं आप सभी का अपने YouTube channel study our life में। तो फ्रेंड्स, EduTeria का कुछ दिन पहले एक करंट अफेयर का बुक आया था, जो वार्षिकी 2022 का करंट अफेयर का बुक था, जो बुक आपको बीएसएससी सीजीएल एग्जाम के टाइम आया था। और इस बुक में जो है वो November 2021 से November 2022 तक का करंट अफेयर का ये बुक था, जिसमें कि आपको दो महीने का करंट बच गया था, November और दिसंबर का, जो सर अभी पीडीएफ के माध्यम से इसको प्रोवाइड कर दिए हैं, जिसमें कि राष्ट्रीय घटनाक्रम, अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम, उसके अलावे आपको चर्चित पुरस्कार, उसके बाद खेल से संबंधित पुरस्कार और जो नई नियुक्तियां हुई है वो सभी को आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद साइंस प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में जो भी वन लाइनर है वो सारी चीज़ को सर इस पीडीएफ के द्वारा प्रोवाइड कर दिए हैं। ठीक है, तो उसे आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। और वीडियो में देखने से पहले हम आपको बता दें कि इस बुक का जो मास्टर वीडियो है और फिर टॉपिक वाइज आपको हमारे Playlist के माध्यम से मिल जाएगा। Playlist का लिंक हम आपको इस वीडियो के वीडियो में दे देंगे, वहाँ से सभी लोग देख सकते हैं इसे। और ये दो महीना जो बच गया था उसे हम इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को कंप्लीट करवा देते हैं। अगर आप लोगों को इसका पीडीएफ चाहिए तो हमारे Telegram चैनल पर जुड़ जाइएगा, वहाँ पे आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। और नहीं, अगर आप लोग EduTeria के अगर Telegram चैनल से जुड़े हुए हैं तो वहाँ से भी आप लोग पीडीएफ ले सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले राष्ट्रीय घटनाक्रम की ओर। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम दिसंबर को देखते हैं। दिसंबर में देखिएगा, संस्कृति मंत्रालय द्वारा स्वयं धरोहर फाउंडेशन के सहयोग से नई दिल्ली में तीन दिवसीय स्वयं धरोहर महोत्सव का आयोजन किया गया। संस्कृति मंत्रालय द्वारा स्वयं धरोहर फाउंडेशन के सहयोग से, कौन से फाउंडेशन के द्वारा? स्वयं धरोहर फाउंडेशन के सहयोग से नई दिल्ली में तीन दिवसीय स्वयं धरोहर महोत्सव का आयोजन किया गया। ठीक है, नेक्स्ट है कि 1 से 10 दिसंबर तक नागालैंड में हॉर्नबिल महोत्सव 2022 का आयोजन किया गया, जिसमें मुख्य अतिथि उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ थे। कौन थे? जगदीप धनखड़, जो वर्तमान में अपने भारत के उपराष्ट्रपति हैं। जो नागालैंड में हॉर्नबिल महोत्सव मनाया गया है उसके आयोजन में मुख्य अतिथि थे। हॉर्नबिल फेस्टिवल 1 से 10 दिसंबर तक मनाया गया नागालैंड में। नेक्स्ट है मैक can world group India के मुख्य कार्यकारी अधिकारी that means CEO Prasoon Joshi को उत्तराखंड का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। मैक can world group India के प्रमुख कार्यकारी अधिकारी प्रसून जोशी को उत्तराखंड का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। ठीक है, भारत भारत के महापंजीयक कार्यालय के अनुसार 2014 से 16 में मातृ मृत्यु दर 130 प्रति लाख थी, जो वर्ष 2018-20 में घटकर संतानवे प्रति लाख हो गई है।
यानी भारत के महापंजीयक कार्यालय यानी आरजीआई के अनुसार 2014 से 16 में मातृ मृत्यु दर 130 प्रति लाख थी, जो 2018 से 20 में घटकर संतानवे प्रति लाख हो गई है। ठीक है, अगला देखिए, गैस मूल्य के निर्धारण के लिए गठित की गई समिति किरीट पारेख समिति। कौन सी समिति है? किरीट पारेख समिति ने अपनी रिपोर्ट पेट्रोलियम मंत्रालय को सौंपी है। गैस मूल्य के निर्धारण के लिए गठित की गई समिति जिसका नाम है किरीट पारेख समिति ने अपनी पेट्रोलियम मंत्रालय को रिपोर्ट सौंप दी है। ठीक है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा एक जिला एक उत्पाद की तर्ज पर एक जिला एक खेल योजना की शुरुआत की गई। उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा एक जिला एक उत्पाद के तर्ज पर एक जिला और एक खेल योजना की शुरुआत की गई। ठीक है, नेक्स्ट आता है कि 11 दिसंबर 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सिडनी और नागपुर के बीच महाराष्ट्र के दूसरे एक्सप्रेसवे समृद्धि एक्सप्रेसवे के पहले चरण का उद्घाटन किया। 11 दिसंबर 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने सिडनी और नागपुर के बीच महाराष्ट्र के दूसरे एक्सप्रेसवे समृद्धि एक्सप्रेसवे के पहले चरण का उद्घाटन किया। ठीक है, मेघालय में दवाई पहुंचाने के लिए भारत का पहला ड्रोन स्टेशन स्थापित किया गया है। मेघालय में दवाई पहुंचाने के लिए भारत का पहला ड्रोन स्टेशन स्थापित किया गया। विकलांग लोगों के लिए एक अलग दिव्यांग विभाग बनाने की घोषणा करने वाला महाराष्ट्र भारत का पहला राज्य बन चुका है। विकलांग लोगों के लिए एक अलग दिव्यांग विभाग बनाने वाला जो घोषणा किया है महाराष्ट्र, और ये भारत का पहला राज्य होगा। ठीक है, कृषि निवेश पोर्टल, कौन सा पोर्टल है? कृषि निवेश पोर्टल। केंद्रीय कृषि और केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण विभाग जो है इसने शुरू किया है कृषि निवेश पोर्टल को, केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण विभाग ने। उद्देश्य क्या होगा कि जो कृषि और संबंध क्षेत्र से संबंधित विभिन्न सरकारी योजनाओं को लाभ प्राप्त करने के लिए कृषि निवेशकों के लिए एक केंद्रीकृत वन स्टॉप पोर्टल, ये इसका मुख्य उद्देश्य है। ठीक है, नेक्स्ट आता है कि 6 दिसंबर 2022 को भारत एवं बांग्लादेश के द्वारा मैत्री दिवस के रूप में मनाया गया। 6 दिसंबर 2022 को भारत एवं बांग्लादेश के द्वारा मैत्री दिवस के रूप में मनाया गया। मैत्री दिवस की इक्यावनवीं वर्षगांठ ढाका में मनाई गई। मैत्री दिवस का जो इक्यावनवां वर्षगांठ था वो कहाँ पे मनाया गया? ढाका में। और ये मैत्री दिवस भारत एवं बांग्लादेश के द्वारा मनाया गया 6 दिसंबर को। ठीक है, कपड़ा मंत्रालय द्वारा टेक्नोटेक्स टेक्नोटेक्स 2023 का आयोजन फरवरी 2023 में मुंबई में किया गया। कपड़ा मंत्रालय द्वारा टेक्नोटेक्स 2023 का आयोजन फरवरी 2023 में मुंबई में किया जाएगा।
भारत का पहला गोल्ड एटीएम हैदराबाद में लॉन्च किया गया। भारत का पहला गोल्ड एटीएम पूछे तो हैदराबाद में लॉन्च किया गया। और इस एटीएम की सहायता से लोग अपना डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड लगाकर सोने के सिक्के खरीद सकते हैं। ठीक है। गुजरात में हुए पंद्रहवां विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने एक सौ तिरासी में एक सौ छप्पन सीटें जीती है। किसने? बीजेपी ने। वहीं हिमालय हिमाचल प्रदेश में हुए विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने अड़सठ में 40 सीटें जीती हैं। तो गुजरात में जो पंद्रहवां विधानसभा चुनाव हुआ उसमें बीजेपी को एक सौ तिरासी सीट में से एक सौ छप्पन सीट मिला। वहीं हिमाचल प्रदेश में विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को अड़सठ सीट में से 40 सीट मिला। ठीक है। नौवां विश्व आयुर्वेद कांग्रेस और आरोग्य एक्सपो 2022 का आयोजन 8 से 11 दिसंबर तक गोवा में किया गया। नौवां आयुर्वेद कांग्रेस और आरोग्य एक्सपो 2022 का आयोजन 8 से 11 दिसंबर तक गोवा में किया गया। गुजरात में हुए विधानसभा चुनाव में अपने बेहतर प्रदर्शन के साथ आम आदमी पार्टी भारत की नौवीं राष्ट्रीय पार्टी बन गई। गुजरात में हुए विधानसभा चुनाव में अपने बेहतर प्रदर्शन के साथ आम आदमी पार्टी भारत की नौवीं राष्ट्रीय पार्टी बन गई और आम आदमी पार्टी को दिल्ली एवं पंजाब दोनों में राज्य पार्टी का दर्जा प्राप्त है। अब आता है श्वास, सॉरी श्वास नहीं है, शवास है। शाबाश, शाबाश का देखिएगा, शाबाश एक योजना है, योजना एवं ऐप, इसे तमिलनाडु सरकार ने शुरू किया है। अगर हम बात करें इसे sanitation workers health welfare and safety, ये शवास का फुल फॉर्म है और ये एक योजना भी है और यह इसके नाम से एक ऐप भी है जो कि दोनों तमिलनाडु सरकार ने शुरू किया है। और इसका उद्देश्य रखा गया कि राज्य के स्वच्छता कर्मचारियों और अपने परिवार के सदस्यों के कल्याण को बढ़ावा देना, ये है शवास ऐप का उद्देश्य। ठीक है। सेवा आपके द्वार 2.0 अभियान, सेवा आपके द्वार 2.0 अभियान ये अरुणाचल प्रदेश सरकार ने शुरू किया है। सेवा आपके द्वार 2.0 अभियान अरुणाचल प्रदेश ने। उद्देश्य क्या है दोस्तों कि सरकारी योजना या सेवाओं का लाभ राज्य के लोगों तक पहुंचाने के लिए सेवा आपके द्वार 2.0 अभियान शुरू किया गया। राज्य के प्रकृति संसाधनों की रक्षा के लिए अपना जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला तमिलनाडु भारत का पहला राज्य बन गया। राज्य के राज्य के प्राकृतिक संसाधनों की रक्षा करने के लिए अपना जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला तमिलनाडु जो है वो भारत में पहला राज्य बन गया।
पहली जी ट्वेंटी फाइनेंस और सेंट्रल बैंक डिप्यूटीज की बैठक 13 से 15 दिसंबर तक बेंगलुरु में आयोजित की गई। जी ट्वेंटी फाइनेंस और सेंट्रल बैंक डिप्यूटीज की बैठक 13 से 15 दिसंबर तक बेंगलुरु में आयोजित की गई। ठीक है, हुरून ग्लोबल हुरून ग्लोबल 500 सूची 2022 में 20 भारतीय कंपनियों ने 500 सबसे मूल्यवान कंपनियों में अपना स्थान बनाया और भारत नौवें स्थान से अब पाँचवें स्थान पे आया। That means Bharat का स्थान जो पहले पाँच नौवां था अब वो पाँचवें स्थान पे आ गया। ठीक है, अब नेक्स्ट आपका है कि केरल के अलुवा में स्थित एक बीज फॉर्म को भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल फॉर्म घोषित किया गया। केरल के अलुवा में स्थित एक बीज फॉर्म को भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल फॉर्म घोषित किया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा 12 दिसंबर 2022 को गोवा के दूसरे हवाई अड्डे अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन किया गया और इस हवाई अड्डे का नाम पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर के नाम पर रखा गया। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 12 दिसंबर 2022 को गोवा के दूसरे हवाई अड्डे अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन किया गया और इस हवाई अड्डे का नाम पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर के नाम पर रखा गया। उत्तर प्रदेश के वाराणसी में महाकवि सुब्रमण्यम भारथियार की 141वीं जयंती पर उनकी प्रतिमा का अनावरण तमिलनाडु के मुख्यमंत्री द्वारा वर्चुअली किया गया। उत्तर प्रदेश के वाराणसी में महाकवि सुब्रमण्यम भारतियार की 141वीं जयंती पर उनकी प्रतिमा का अनावरण तमिलनाडु के मुख्यमंत्री द्वारा वर्चुअली किया गया। ठीक है, भारत की सबसे बड़ी कला प्रदर्शनी का आयोजन केरल के कोची में किया गया, जिसका उद्घाटन मुख्यमंत्री पी विजयन ने किया। तो भारत की सबसे बड़ी कला प्रदर्शनी का आयोजन केरल के कोची में किया गया, जिसका उद्घाटन मुख्यमंत्री पी विजयन ने किया। नेक्स्ट आइए, 21 से लेके 24 जनवरी 2023 तक आठवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का आयोजन भोपाल में किया जाएगा। 21 से 24 जनवरी 2023 तक आठवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का आयोजन कहाँ किया जाएगा दोस्तों? भोपाल में। तेलंगाना के तंदूर रेड ग्राम को जीआई टैग प्रदान किया गया। तेलंगाना के तंदूर रेड ग्राम को जीआई टैग प्रदान किया गया। दूरसंचार के क्षेत्र में निवेश को आकर्षित करने के लिए उपग्रह संचार के लिए स्पेक्ट्रम की नीलामी करने वाला भारत देश दुनिया का पहला देश होगा। फिर से रिपीट करती हूँ कि दूरसंचार के क्षेत्र में निवेश को आकर्षित करने के लिए उपग्रह संचार के लिए स्पेक्ट्रम की नीलामी करने वाला भारत देश दुनिया का पहला देश होगा। ठीक है, अगला प्रश्न आता है कि संयुक्त राष्ट्र, संयुक्त राष्ट्र बोले तो यूएन ने पवित्र नदी गंगा को फिर से जीवंत जीवंत करने के लिए भारत की नमामि गंगे पहल को प्रकृति दुनिया को पुनर्जीवित करने के लिए दुनिया के शीर्ष 10 बहाली प्रमुख पहलों में से एक के रूप में मान्यता दी है। मतलब यूएनए के द्वारा जो गंगा जो है गंगा नदी, वो पवित्र नदी गंगा नदी को फिर से जीवंत करने के लिए भारत की नमामि गंगे पहल जो है उसको प्राकृतिक दुनिया को पुनर्जीवित करने के लिए दुनिया की शीर्ष 10 बहाली प्रमुख पहलों में से एक के रूप में मान्यता दी गई है। ठीक है, Indian energy exchange limited carbon उत्सर्जन को कम करने के लिए बाजार आधारित व्यापार योग्य उपकरणों का उपयोग करके देश का पहला कार्बन न्यूट्रल पावर एक्सचेंज बन गया। Indian energy exchange limited carbon उत्सर्जन को कम करने के लिए बाजार आधारित व्यापार योग्य उपकरणों का उपयोग करके देश का पहला कार्बन न्यूट्रल पावर एक्सचेंज बन गया है। नेक्स्ट आता है कि अरुणोदय 2.0 योजना। अरुणोदय 2.0 योजना की शुरुआत असम सरकार ने की है, जिसका उद्देश्य है कि इस योजना के तहत राज्य के लगभग 17 लाख महिलाओं को प्रति माह डीबीटी के माध्यम से बारह सौ रुपया, सॉरी, साढ़े बारह सौ, साढ़े बारह सौ रुपये की राशि प्राप्त हो रही है। फिर से रिपीट कर देती हूँ, जो अरुणोदय 2.0 योजना है इसे असम सरकार ने शुरू किया है और इस योजना का मुख्य उद्देश्य है कि राज्य के लगभग 17 लाख महिलाओं को प्रति माह डीबीटी के माध्यम से साढ़े बारह सौ रुपये की राशि प्राप्त हो रही है। मध्य प्रदेश सरकार ने राज्य में ऑनलाइन जुए को रोकने के लिए एक टास्क फोर्स का गठन किया है और इससे पहले ऑनलाइन जुए को नियंत्रित करने के लिए तमिलनाडु सरकार अध्यादेश ला चुकी है। तो मध्य प्रदेश सरकार ने जो ऑनलाइन जुआ है उसको रोकने के लिए एक टास्क फोर्स का गठन किया है और मध्य प्रदेश से पहले इसे ऑनलाइन जुए को नियंत्रित करने के लिए तमिलनाडु राज्य ने अध्यादेश को ला चुकी थी। ठीक है, steel company Kalyani, steel company है कल्याणी समूह द्वारा निर्मित भारत के पहले green steel brand Kalyani Foresta को इस्पात मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया द्वारा लॉन्च किया गया। स्टील कंपनी कल्याणी समूह द्वारा निर्मित भारत के पहले green steel brand Kalyani Foresta को इस्पात मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया द्वारा लॉन्च किया गया। अगला आता है कि मध्य प्रदेश के महू में भारत के पहले इन्फेंट्री सेना संग्रहालय का उद्घाटन किया गया। मध्य प्रदेश के महू में भारत के पहले इन्फेंट्री सेना संग्रहालय का उद्घाटन किया गया। गुजरात के वाडनगर, गुजरात के वाडनगर मोढेरा सूर्य मंदिर एवं त्रिपुरा के ऊनाकोटी की चट्टानों को काटकर बनाई गई मूर्तियों को यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थलों की अस्थायी सूची में शामिल किया गया। गुजरात के वाडनगर मोढेरा सूर्य मंदिर एवं त्रिपुरा के ऊनाकोटी की चट्टानों को काटकर बनाई गई मूर्तियों को यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थलों की अस्थायी सूची में शामिल किया गया।
प्यूमा इंडिया ने अनुष्का शर्मा को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। प्यूमा इंडिया ने अनुष्का शर्मा को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। नेक्स्ट है, पीटी उषा राज्यसभा के उपसभापति पैनल में शामिल होने वाली पहले मनोनीत सांसद बनी। कौन? पीटी उषा। तेईस से लेकर 26 दिसंबर के बीच नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल का दसवां संस्करण नई दिल्ली के जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में आयोजित किया गया। तो तेईस से लेकर 26 दिसंबर को नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल का दसवां संस्करण नई दिल्ली के जवाहरलाल स्टेडियम में आयोजित किया गया। उपभोक्ता मामले के मंत्री पीयूष गोयल द्वारा right to repair portal launch किया गया। राइट टू रिपेयर पोर्टल, और इस पोर्टल के निर्माता ग्राहकों के साथ उत्पादन वितरण के मैनुअल को साझा करेंगे। नेक्स्ट आता है कि लद्दाख में नए साल में लद्दाख में नए साल को चिन्हित करने के लिए 24 दिसंबर को लोसर महोत्सव मनाया गया। और लोसांग पूछे लोसांग तो वो सिक्किम का फेस्टिवल है, लोसर पूछे तो लद्दाख में याद रखिएगा। Centre for economics and business research C E B I R के अनुसार 2035 तक भारत तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। Centre for economics and business research के अनुसार 2035 तक भारत तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। केरल का धर्मदम पूर्ण पुस्तकालय वाला भारत का पहला निर्वाचन क्षेत्र बन चुका है। केरल का धर्मदम पूर्ण पुस्तकालय वाला भारत का पहला निर्वाचन क्षेत्र बन गया है। केरल राज्य सरकार द्वारा बेकेल किले के पास अंतर्राष्ट्रीय समुद्र तट महोत्सव का आयोजन किया गया। केरल राज्य सरकार के द्वारा बेकेल किले के पास अंतर्राष्ट्रीय समुद्र तट महोत्सव का आयोजन किया गया। महाराष्ट्र लोकायुक्त विधेयक 2022 पारित करने वाला देश का पहला राज्य बन गया। महाराष्ट्र लोकायुक्त विधेयक 2022 को पारित करने वाला पहला देश बन गया, जिसके तहत लोकपाल के दायरे में मुख्यमंत्री, मंत्री और जनप्रतिनिधियों को लाया गया। ठीक है, गृह मंत्री अमित शाह द्वारा सीमा सुरक्षा बल के मोबाइल ऐप प्रहरी को लॉन्च किया गया। प्रहरी ये जो है बीएसएफ के द्वारा शुरू किया गया है, जिसको लॉन्च किए हैं गृह मंत्री अमित शाह ने। नेक्स्ट आता है कि भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो सेवा कोलकाता में दिसंबर 2023 में शुरू हो गई। ठीक है, कोलकाता में अंडर वाटर मेट्रो सेवा की शुरुआत हो चुकी है, जो कि भारत की पहली है। उड़ीसा के बरगढ़ में सबसे बड़ा open air theatre festival Dhanush Yatra, जो कि 27 दिसंबर 2022 से 6 जनवरी 2023 तक आयोजित किया गया। तो उड़ीसा के बरगढ़ में सबसे बड़ा open air theatre festival Dhanush Yatra 27 दिसंबर से 6 जनवरी 2023 तक आयोजित की गई।
तमिलनाडु सरकार द्वारा राजकीय पशु के संरक्षण के लिए नीलगिरी तहर परियोजना की शुरुआत की गई। तो तमिलनाडु सरकार द्वारा राजकीय पशु के संरक्षण के लिए, पशु के संरक्षण के लिए नीलगिरी तहर परियोजना की शुरुआत की गई। हाल ही में दिल्ली सरकार द्वारा अपनी सौर नीति 2022 को मंजूरी दी गई और इसका उद्देश्य 2025 तक सौर ऊर्जा स्थापित क्षमता को 6000 मेगावाट तक पहुंचाना है। तो हाल ही में जो दिल्ली सरकार द्वारा अपनी सौर नीति 2022 को मंजूरी दी गई, इसका उद्देश्य 2025 तक सौर ऊर्जा स्थापित क्षमता को 6000 मेगावाट तक पहुंचाना है। ठीक है, नेक्स्ट है अमृत भारत स्टेशन योजना। ये रेल मंत्रालय ने शुरू किया है। अमृत भारत स्टेशन योजना, अमृत भारत स्टेशन योजना ये रेल मंत्रालय ने शुरू किया है। उद्देश्य क्या है कि पूरे देश में रेलवे स्टेशन का आधुनिकीकरण करना। नेक्स्ट आइए, पहाड़ी क्षेत्र में कमजोर जल विद्युत परियोजना या बिजली स्टेशनों के लिए प्रारंभिक चेतावनी प्रणाली स्थापित करने के लिए केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय और डीआरडीओ ने समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। तो पहाड़ी क्षेत्र में कमजोर जल विद्युत परियोजना या बिजली स्टेशन के लिए जो प्रारंभिक चेतावनी है उस प्रणाली को स्थापित करने के लिए केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय और डीआरडीओ के बीच समझौता हुआ है। प्रोजेक्ट वानी, ये जो है भारतीय विज्ञान संस्थान आर्ट पार्क एवं गूगल द्वारा संयुक्त रूप से लॉन्च किया गया प्रोजेक्ट वानी को आर्ट पार्क एवं गूगल द्वारा संयुक्त रूप से इसे जारी किया गया है। आर्ट पार्क गूगल एवं भारतीय विज्ञान संस्थान, ये दोनों ने मिलकर प्रोजेक्ट वानी को जो है वो लॉन्च किया है। इसका उद्देश्य जो है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी आईबी के आधारित पर भाषा मॉडल के निर्माण के लिए पूरे भारत से भाषा डेटा एकत्र किया जाएगा जो विविध भारतीय भाषाओं को समझ सकेंगे। ठीक है, उसके बाद है राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस। ये 14 दिसंबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस, और इसके अवसर पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली में ईवी यात्रा मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया। तो भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने ईवी यात्रा मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस के अवसर पर। नेक्स्ट है, सुप्रीम कोर्ट ने ग्रेट इंडियन बस्टर्ड यानी जीआईबी की रक्षा के लिए याचिका पर सुनवाई करते हुए प्रोजेक्ट टाइगर के अनुरूप प्रोजेक्ट जीआईवी का विचार पेश किया है। सुप्रीम कोर्ट ने ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की रक्षा के लिए याचिका पर सुनवाई करते हुए प्रोजेक्ट टाइगर के अनुरूप प्रोजेक्ट जीआईवी का विचार पेश किया है। अब है नवंबर दो हाल ही में राजस्थान सरकार ने अपनी पहली हस्तशिल्प नीति 2022 जारी की है।
किसने? राजस्थान सरकार ने हस्तशिल्प नीति 2022 जारी की है और इसका उद्देश्य रखा है कि राज्य के जो हस्तशिल्प कला को बढ़ावा देना तथा नई नौकरियां सृजित करना, ये जो है हस्तशिल्प नीति 2022 का मुख्य उद्देश्य है। हाल ही में नवीन व नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय ने राष्ट्रीय जैव ऊर्जा कार्यक्रम 2025-26 लागू करने की घोषणा की है। नवीन व नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय ने राष्ट्रीय जैव ऊर्जा कार्यक्रम 2025-26 लागू करने की घोषणा की। इसका उद्देश्य बायो एनर्जी के उपयोग को बढ़ावा देना तथा निवेश को आकर्षित करना है। ठीक है, अगला है केरल सरकार ने प्रौद्योगिकी हस्तांतरण योजना टेक्नोलॉजी ट्रांसफर स्कीम की शुरुआत की है। केरल सरकार ने। उद्देश्य है देश में सरकारी अनुसंधान संस्थानों से प्रौद्योगिकी लाइसेंस प्राप्त करने के लिए नए स्टार्टअप उद्यमियों द्वारा किए गए व्यय की पूर्ति के लिए योजना बनाना, ये है आपका प्रौद्योगिकी हस्तांतरण योजना का मुख्य उद्देश्य। 18 से 19 नवंबर को नई दिल्ली में नो मनी फॉर टेरर सम्मेलन का आयोजन किया गया। 18 से 19 नवंबर को दिल्ली में नो मनी फॉर टेरर सम्मेलन का आयोजन किया गया। इसका उद्देश्य आतंकवाद के लिए वित्त पोषण को रोकने के लिए अंतर्राष्ट्रीय मंच तैयार करना था और यह तीसरा संस्करण था जो गृह मंत्रालय द्वारा आयोजित किया गया नो मनी फॉर टेरर। ठीक है, अगला आता है रिलायंस रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड द्वारा भारत का पहला मल्टी लॉजिस्टिक पार्क तमिलनाडु के चेन्नई में विकसित किया जाएगा। इसे पीएम गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान के तहत लागू किया जाएगा। तो रिलायंस इंटर रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के द्वारा भारत का पहला multi modal logistic park Tamil Nadu के चेन्नई में विकसित किया जाएगा। इसे पीएम गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान के तहत लागू किया जाएगा। ठीक है, हाल ही में राष्ट्रीय महिला आयोग ने डिजिटल शक्ति 4.0 अभियान लॉन्च किया है। किसने? तो राष्ट्रीय महिला आयोग ने डिजिटल शक्ति 4.0 अभियान को लॉन्च किया है और उद्देश्य है कि साइबर क्राइम के खिलाफ महिलाओं को डिजिटल रूप से कुशल बनाना। उड़ीसा की बाली यात्रा में 35 मिनट में 22,000 कागज की नाव बनाने की गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया। उड़ीसा का जो बाली यात्रा हुआ उसमें 35 मिनट में 22,000 कागज की नाव बनाकर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम दर्ज किया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अरुणाचल प्रदेश में 600 मेगावाट की कामेंग जल विद्युत परियोजना राष्ट्र को समर्पित की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अरुणाचल प्रदेश में 600 मेगावाट की कामेंग जल विद्युत परियोजना को राष्ट्र को समर्पित किया। ठीक है, नेक्स्ट आता है केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने राष्ट्रीय आत्महत्या रोकथाम रणनीति की शुरुआत की। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने राष्ट्रीय आत्महत्या रोकथाम रणनीति की शुरुआत की और इसका लक्ष्य 2030 तक आत्महत्या मृत्यु दर को 10 प्रतिशत तक कम करना है।
नेक्स्ट है कि 21 नवंबर से 30 नवंबर तक मणिपुर में संगाई महोत्सव का आयोजन किया गया। मणिपुर में संगाई महोत्सव का आयोजन किया गया 21 से 30 नवंबर तक। अमूर फाल्कन फेस्टिवल मणिपुर में मनाया गया। अमूर फाल्कन फेस्टिवल कहाँ मनाया गया? मणिपुर में। बांग्ला महोत्सव मेघालय में। बांग्ला महोत्सव मेघालय में। हाल ही में तमिलनाडु सरकार ने मदुरई जिले के मीनाक्षीपुरम तथा अरिटापट्टी को राज्य का पहला जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया है। तो तमिलनाडु सरकार ने मदुरई जिले के जो मीनाक्षीपुरम है और अरिटापट्टी राज्य का पहला जैव विविधता विरासत स्थल घोषित हुआ है। आईडीएफसी फास्ट बैंक ने पहल आईडीएफसी फास्ट बैंक ने हाल ही में भारत का पहला sticker based debit debit card launch किया है, जिसे फास्टैप नाम दिया गया है। जिसे क्या नाम दिया गया है? फास्टैप नाम दिया गया है। और ये आईडीएफसी फास्ट बैंक ने भारत का पहला स्टिकर बेस्ड डेबिट कार्ड को लॉन्च किया। नेक्स्ट है हर घर गंगा जल योजना। ये बिहार सरकार ने शुरू किया है हर घर गंगा जल योजना। उद्देश्य है जो गंगा नदी का पानी सूखे इलाकों में पहुंचाना और राजगीर, बोधगया, गया तथा नवादा में गंगा जल पहुंचाया जाएगा इस योजना के माध्यम से। पहले चरण में लगभग 4000 करोड़ परिपक्व के साथ राजगीर, गया, बोधगया में लागू होगा और साढ़े सात लाख घरों में पानी की आपूर्ति करेगा। दूसरे चरण में नवादा में 2023 में लागू किया जाएगा, जिसे इसे जल जीवन हरियाली योजना के तहत लागू किया जाएगा और दूसरा चरण में नवादा में लागू होगा, याद रखिएगा। अब आता है कि भारत ने 26 जनवरी 2023 को गणतंत्र दिवस के अवसर पर मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फतेह अल सीसी को मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित किया था। तो मुख्य अतिथि कौन थे? अब्देल फतेह अल सीसी, जो कि मिस्र के राष्ट्रपति थे। मूंगफली महोत्सव कडलेकाई परिशे, कडलेकाई पारिशे कहाँ आयोजित किया गया? कर्नाटक में। मूंगफली महोत्सव कडलेकाई पारिशे जो है ये कर्नाटक में आयोजित किया गया। नई चेतना अभियान, नई चेतना अभियान केंद्र सरकार द्वारा 25 नवंबर को राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत इस अभियान की शुरुआत की गई। किसकी शुरुआत की गई? आजीविका मिशन के तहत नई चेतना अभियान की शुरुआत की गई 25 नवंबर को राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत। इसका थीम जो है वो लिंग आधारित हिंसा है। लिंग आधारित हिंसा जो है ये इसका मुख्य थीम है। उद्देश्य है कि महिलाओं के खिलाफ हिंसा का उन्मूलन करना, ये इस योजना का मुख्य उद्देश्य है।
अब है अमलान। अमलान की बात करें तो एनीमिया मुक्त लक्ष्य अभियान जो है ये अमलान है और उड़ीसा सरकार द्वारा अमलान की शुरुआत की गई है। इसका उद्देश्य है कि जो महिला हैं और बच्चे, इन्हें एनीमिया का पूर्ण उन्मूलन सुनिश्चित करना, ये अमलान योजना का मुख्य उद्देश्य है, मतलब योजना अभियान का, ठीक है। अब देखते हैं जी ट्वेंटी। अभी जी ट्वेंटी काफ़ी चर्चा में है। भारत ने पहली बार जी ट्वेंटी की अध्यक्षता की है, जिसके सिरेप्पा आपको पता है अमिताभ कांत को नियुक्त किया गया था। तो जी ट्वेंटी की पहली सिरेप्पा बैठक दिसंबर 2022 में राजस्थान के उदयपुर में आयोजित की जाएगी और नीति आयोग के पूर्व सीईओ अमिताभ कांत भारत की ओर से जी ट्वेंटी के सिरेप्पा हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है। कृषि थॉन 2022। कृषि थॉन 2022 महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने नासिक में कृषि एक्सपो कृषि थॉन का उद्घाटन किया। मुख्यमंत्री जो महाराष्ट्र के हैं, इन्होंने नासिक में कृषि एक्सपो कृषि थान उद्घाटन किया। इसका उद्देश्य दुनिया भर में प्रयोग की जा रही नवीन कृषि तकनीकों पर ध्यान केंद्रित करना है, ठीक है। अगला है कि भारत बायोटेक ने इनकोवैक को अभी वयस्कों के लिए कोविड बूस्टर डोज के रूप में मंजूरी दी है। भारत बायोटेक ने इनकोवैक को सभी वयस्कों के लिए कोविड बूस्टर डोज के रूप में मंजूरी दी। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने ग्रेटर नोएडा में गौतम बुद्ध विश्वविद्यालय में यूनेस्को भारत अफ्रीका हैकाथॉन 2022 का उद्घाटन किया और इसका उद्देश्य नवाचार और स्टार्टअप्स को बढ़ावा देना है। तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने ग्रेटर नोएडा में गौतम बुद्ध विश्वविद्यालय में यूनेस्को भारत अफ्रीका हैकाथॉन 2022 का उद्घाटन किया। उद्देश्य क्या था? नवाचार और स्टार्टअप्स को बढ़ावा देना, ठीक है। अगला है ई गवर्नेंस पर 25वां राष्ट्रीय सम्मेलन जम्मू के कटरा में आयोजित किया गया। ई गवर्नेंस पर 25वां राष्ट्रीय सम्मेलन जम्मू के कटरा में आयोजित किया गया। सम्मेलन का विषय था नागरिकों, उद्योग और सरकार को निकट लाना, ठीक है। अगला आता है सुशासन पुरस्कार योजना 2000 सॉरी सुशासन पुरस्कार योजना। सुशासन पुरस्कार योजना की शुरुआत हरियाणा सरकार ने किया। उद्देश्य क्या रखा कि जो कार्यस्थल पर असाधारण प्रयास करने वाले व्यक्तियों को सम्मानित करना, ये सुशासन पुरस्कार योजना का उद्देश्य है। नेक्स्ट है लेखाकारों की 21वां वर्ल्ड कांग्रेस 2022 का आयोजन मुंबई में किया जाए किया गया। 21वां वर्ल्ड कांग्रेस 2022 लेखाकारों का कहाँ पे? मुंबई में, जिसे केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने संबोधित किया, ठीक है। नेक्स्ट आता है अमर सरकार पोर्टल। अमर सरकार पोर्टल की शुरुआत त्रिपुरा सरकार द्वारा लॉन्च किया गया। उद्देश्य रखा गया कि सरकार का आम लोगों तक पहुंच बढ़ाना तथा आधुनिक तकनीकों के बारे में लोगों को जागरूक करना अमर सरकार पोर्टल का मुख्य उद्देश्य है। किसने शुरू किया? त्रिपुरा राज्य सरकार ने।
नेक्स्ट है कि 15 से लेकर 17 नवंबर तक हैदराबाद में जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने जियो स्मार्ट इंडिया 2022 शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया। 15 से 19 नवंबर तक हैदराबाद में जल शक्ति मंत्री जो गजेंद्र सिंह शेखावत हैं, इन्होंने जियो स्मार्ट इंडिया 2022 शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया। उद्देश्य गरीबी उन्मूलन, जीवन स्तर में सुधार, जलवायु परिवर्तन का मुकाबला करना। तो क्या उद्देश्य था? गरीबी उन्मूलन, जीवन स्तर में सुधार, जलवायु परिवर्तन का मुकाबला करना। नेक्स्ट है कि भारतीय सेना की लॉस नायक मंजू पहली महिला सैनिक स्काई ड्राइवर बन गई। भारतीय सेना की लॉन्स नायक मंजू पहली महिला सैनिक स्काई ड्राइवर बन चुकी है। उन्होंने ध्रुव हेलीकॉप्टर से 10,000 फीट की ऊंचाई से छलांग लगाई थी। अगला है 17 से 22 नवंबर तक मिजोरम में अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट 2022 का आयोजन किया गया। पर्यटन मार्ट का, जिसका उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय बाजार में उत्तर पूर्वी क्षेत्र की पर्यटन क्षमता को उजागर करना है। 17 नवंबर 2022 को उत्तर 17 नवंबर 2022 से उत्तर प्रदेश के वाराणसी में काशी तमिल संगम का आयोजन किया जा रहा है 17 नवंबर 2022 से, और इसका आयोजन भारतीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा किया गया। किसका? वाराणसी में काशी तमिल संगम का आयोजन किया गया। इसका जो आयोजन है भारतीय शिक्षा मंत्रालय ने किया। इसमें क्या होगा कि जो 12 विभिन्न विभिन्न श्रेणियों के प्रतिनिधित्व तमिलनाडु से काशी का दौरा करेंगे। 19 नवंबर से 6 दिसंबर तक हरियाणा के कुरुक्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। इसमें भागीदार राज्य मध्य प्रदेश है तथा भागीदार देश नेपाल है। तो 19 नवंबर से 6 दिसंबर तक हरियाणा के कुरुक्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। इसमें भागीदार राज्य मध्य प्रदेश है और भागीदार देश पूछे तो वो नेपाल है। ठीक है। इकतालीसवां भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला बहुत इंपॉर्टेंट है। इकतालीसवां भारत का अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला, इसमें जो है नई दिल्ली के प्रगति मैदान में वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने इसका उद्घाटन किया। थीम क्या था? Vocal for local, local to global. ये इसका इकतालीसवां भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला का थीम था। फोकस राज्य यूपी और केरल था। फोकस राज्य जो था इकतालीसवां भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला का, वो यूपी और केरल था। भागीदार राज्य बिहार, झारखंड और महाराष्ट्र था। ठीक है। भारतीय सेना ने वीर नारियों के कल्याण और शिकायत निवारण के लिए वीरांगना सेवा केंद्र की शुरुआत की है। भारतीय सेना ने वीर ना, नारियों के कल्याण और शिकायत निवारण के लिए वीरांगना सेवा केंद्र की शुरुआत की है।
जियो 5G सेवा शुरू करने वाला गुजरात भारत का पहला राज्य बन गया। जियो 5G सेवा शुरू करने वाला गुजरात जो है वो भारत का पहला राज्य बन चुका है। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अरुणाचल प्रदेश के पहले greenfield airport Donyi Polo airport का उद्घाटन किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अरुणाचल प्रदेश के पहले greenfield airport Donyi Polo airport का उद्घाटन किया। दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की शुरुआत बेंगलोर से की गई। दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की शुरुआत बेंगलोर से की गई। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश के काशी गंगा में दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र खोला गया और ये जो है पंद्रह हजार दो सौ छप्पन फीट की ऊंचाई पर, सॉरी हाँ, पंद्रह हजार दो सौ छप्पन फीट की ऊंचाई पर स्थित है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बेंगल-, बेंगलुरु में नाद प्रभु कैंपगोरा में 108 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा का अनावरण किया, जिसे स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी नाम दिया गया। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा बेंगलुरु में नाद प्रभु कैंपगोरा में 108 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा का अनावरण किया गया, जिसे स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी नाम दिया गया। बहुत इंपॉर्टेंट है। हाल ही में तमिलनाडु ने कावेरी दक्षिण वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को सत्रहवें वन्यजीव अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया है। हाल ही में तमिलनाडु ने कावेरी दक्षिण वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को सत्रहवें वन्यजीव अभ्यारण्य के रूप में <clears throat> अधिसूचित किया है। नेक्स्ट आता है, उत्तराखंड सरकार ने हाईकोर्ट को नैनीताल से हल्द्वानी करने का निर्णय लिया है। किसने? उत्तराखंड सरकार ने। मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार योजना। मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार योजना उड़ीसा सरकार को, उड़ीसा सरकार ने शुरू किया है। मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार योजना उड़ीसा सरकार ने शुरू किया है। इसका उद्देश्य है छात्रों, शिक्षकों और प्रधानाचार्यों आदि को शिक्षा के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने पर पुरस्कार प्रदान किया जाएगा। नेक्स्ट है, जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने वार्षिक युवा उत्सव सोनजल, सोनजल 2022 का उद्घाटन किया और उद्देश्य युवा कलाकारों को अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करने के लिए मंच उपलब्ध कराना है। ठीक है, 11 से 12 नवंबर 2022 को वाराणसी में केंद्रीय बंदरगाह जहाज रानी और जलमार्ग मंत्रालय ने पीएम गति शक्ति मल्टी मॉडल जलमार्ग शिखर सम्मेलन का आयोजन किया। 11 से 12 नवंबर 2022 को वाराणसी में केंद्रीय बंदरगाह जहाज रानी और जलमार्ग मंत्रालय ने पीएम गति शक्ति मल्टी मॉडल जलमार्ग शिखर सम्मेलन का आयोजन किया।
दो से तीन नवंबर 2022 को नई दिल्ली में इंडिया केम 2022 का आयोजन किया गया। इंडिया केम 2022 का, जिसका उद्घाटन केंद्रीय मंत्री मनसुख मंडाविया ने किया और इसका आयोजन केंद्र सरकार, रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय तथा फिक्की ने संयुक्त रूप से किया। इसका उद्देश्य क्या है? प्रो, पेट्रोकेमिकल एवं रसायन के क्षेत्र में निवेश को आकर्षित करना, ठीक है। हाल ही में जल संसाधन एवं नदी विकास मंत्रालय ने एक से लेकर पाँच नवंबर तक ग्रेटर नोएडा में भारत जल सप्ताह का आयोजन किया, जिसका उद्घाटन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किया। तो जल संसाधन एवं नदी विकास मंत्रालय ने एक से पाँच नवंबर तक ग्रेटर नोएडा में भारत जल सप्ताह का आयोजन किया। उद्घाटन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किया और इस वर्ष इसका थीम था सतत विकास और समानता के लिए जल सुरक्षा। सतत विकास और समानता के लिए जल सुरक्षा भारत जल सप्ताह का थीम था। इसमें डेनमार्क, फिनलैंड, सिंगापुर ये तीन देश इसमें भागीदार देश रहे हैं, डेनमार्क, फिनलैंड और सिंगापुर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के केवड़िया यानी एकता नगर में भारत के सबसे बड़े भूल भुलैया उद्यान का उद्घाटन किया। साथ ही उन्होंने मियावाकी वन का भी उद्घाटन किया, जो जापानी तकनीक पर आधारित है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा गुजरात के केवड़िया एकता नगर में भारत के सबसे बड़े भूल भुलैया उद्यान का उद्घाटन किया गया और उन्होंने मियावाकी वन का भी उद्घाटन किया, जो जापानी तकनीक पर आधारित है। ठीक है, अगला आइए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राजस्थान के बांसवाड़ा में स्थित मानगढ़ धाम को राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया है और मानगढ़ धाम ब्रिटिश सेना द्वारा मारे गए लगभग 1500 आदिवासी का स्मारक है मानगढ़। बेंगलुरु में इन्वेस्ट कर्नाटक 2022 वैश्विक निवेश सम्मेलन का आयोजन किया गया, जिसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संबोधित किया। तो बेंगलुरु में इन्वेस्ट कर्नाटक 2022 वैश्विक निवेश सम्मेलन का आयोजन किया गया, जिसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संबोधित किया। ठीक है, अगला आता है कि एक से तीन नवंबर तक छत्तीसगढ़ के रायपुर में राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य महोत्सव का आयोजन किया गया। सीआरपीएफ में पहली बार दो महिला अधिकारी एनी अब्राहम तथा सुधा धूडिया को आईजी नियुक्त किया गया। इसमें सीमा धूंडिया को बिहार सेक्टर का आईजी बनाया गया। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बिहार से भी रिलेटेड है, इसलिए आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो सीआरपीएफ में पहली बार दो महिला अधिकारी एनी अब्राहम और सीमा धूडिया को आईजी नियुक्त किया गया। ठीक है, और इसमें से सीमा धूंडिया जो है इन्हें बिहार सेक्टर का आईजी बनाया गया।
नागरिक संपर्क और संचार कार्यक्रम, इसे मेघालय सरकार ने शुरू किया है। नागरिक संपर्क और संचार कार्यक्रम मेघालय सरकार ने शुरू किया। उद्देश्य सरकार की सभी योजनाओं को जमीनी स्तर तक लाना है, मतलब जमीनी स्तर तक पहुंचाना है और अधिक से अधिक लोगों को इससे लाभ दिलाना है, नागरिक संपर्क और संचार योजना कार्यक्रम के तहत। नेक्स्ट है कि केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय द्वारा नई दिल्ली में शिल्प समागम 2022 आयोजन किया गया और इसमें लोगों को अपने हस्तशिल्प को प्रदर्शित करने तथा बेचने का अवसर दिया गया। हस्तशिल्प मतलब जो हाथ से बनाया जाता है। निवेशक दीदी पहल, निवेशक दीदी पहल जो है इसे इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक द्वारा जम्मू कश्मीर में लॉन्च किया गया निवेशक दीदी पहल को। उद्देश्य क्या रखा कि वित्तीय साक्षरता बढ़ाने के लिए महिलाओं के द्वारा महिलाओं के लिए शुरू किया गया। तो उद्देश्य क्या है निवेशक दीदी पहल का? वित्तीय साक्षरता बढ़ाने के लिए महिलाओं के द्वारा महिलाओं के लिए शुरू किया गया निवेशक दीदी पहल। ये इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक द्वारा जम्मू कश्मीर में लॉन्च किया गया। यूनेस्को की international union of geological sciences ने मेघालय में खासी हिल्स में स्थित मैमलुह गुफा, क्या है? मैमलुहा मैमलुह गुफा को पहले भारतीय भूवैज्ञानिक विरासत स्थल के रूप में मान्यता दी गई। यूनेस्को की international union of geological sciences ने मेघालय के खासी हिल्स में स्थित मैमलुहा गुफा को पहले भारतीय भूवैज्ञानिक विरासत स्थल के रूप में मान्यता दी। Bharat petroleum corporation limited BPCL को देश के सबसे सतत तेल और गैस कंपनी के रूप में मान्यता दी गई। नेक्स्ट आता है पांडुलिपियों के संरक्षण के लिए गुजरात में विश्व का सबसे बड़ा पांडुलिपि ग्रंथालय बनाया जा रहा है। कहाँ पे? गुजरात में। 4 नवंबर को नई दिल्ली के मेजर ध्यानचंद स्टेडियम में गंगा उत्सव नदी महोत्सव का आयोजन किया गया और इसका आयोजन राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन ने किया है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं, आपका आता है अब अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम। दिसंबर 2022 का देखिए अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम को। 1 दिसंबर 2022 से भारत ने औपचारिक रूप से जी ट्वेंटी की अध्यक्षता संभाली। ठीक है, सितंबर 2023 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन नई दिल्ली में किया जाएगा। और भारत के जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का विषय क्या है इसे याद रखिएगा, वसुधैव कुटुंबकम है, यानी एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य। ठीक है, ये इसका थीम है, याद रखिएगा।
विश्व मौसम विज्ञान संगठन द्वारा जारी state of global water resources 2021 report के अनुसार लगभग 3.6 बिलियन लोग प्रति वर्ष कम से कम एक महीने के लिए अपर्याप्त जल पहुंच का सामना कर रहे हैं और ये आंकड़ा 2025 तक 5 अरब से अधिक पहुंचने का अनुमान है। ठीक है, तो मौसम विश्व का मौसम विज्ञान संगठन द्वारा एक state of global water resource 2021 report जारी किया जाता है, जिसके अनुसार लगभग 3.6 बिलियन लोग प्रति वर्ष कम से कम एक महीने के लिए अपर्याप्त जल पहुंच का सामना कर रहे हैं और यह आंकड़ा 2025 तक 5 अरब से अधिक पहुंचने का अनुमान है। अगस्त 2021 के बाद भारत ने 1 दिसंबर 2022 को अपने दो साल के कार्यकाल में दूसरी बार संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता ग्रहण की। भारत का 2021-22 का कार्यकाल 31 दिसंबर 2021 को समाप्त होगा। तो फिर से मैं रिपीट कर देती हूँ कि अगस्त 2021 के भारत 2021 के बाद भारत ने 1 दिसंबर 2022 को अपने दो साल के कार्यकाल को दूसरी बार संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता ग्रहण की। ठीक है, और भारत का 2021-22 का कार्यकाल 31 दिसंबर 2022 को समाप्त होगा, दैट मीन समाप्त हो गया। ठीक है, अब अगला आता है कि वियना में आयोजित वासेनार व्यवस्था की 26वीं वार्षिक पूर्ण बैठक में भारत को एक वर्ष के लिए वासेनार व्यवस्था की अध्यक्षता सौंपी गई और भारत का कार्यकाल 1 जनवरी 2023 से शुरू होगा। तो वियना में आयोजित वासेनार व्यवस्था की 26वीं वार्षिक पूर्ण बैठक में भारत को एक वर्ष के लिए वासेनार व्यवस्था की अध्यक्षता सौंपी गई और भारत इसका कार्यकाल 1 जनवरी 2023 से शुरू होगा, मतलब शुरू हो चुका है। ठीक है, वैश्विक विमानन सुरक्षा रैंकिंग, ये जो है वैश्विक विमानन सुरक्षा रैंकिंग, इसे अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन के द्वारा जारी किया जाता है। प्रथम स्थान वैश्विक विमान सुरक्षा में सिंगापुर का है, भारत का स्थान इसमें अड़तालीसवां है। अगला देखिएगा कि भारत एवं जर्मनी ने प्रवासन और गतिशीलता समझौते पर हस्ताक्षर किए, जिसके तहत दोनों देशों में अध्ययन, अनुसंधान और काम करने के लिए लोगों की पहुंच आसान होगी। मतलब भारत एवं जर्मनी ने प्रवासन और गतिशील समझौते पर हस्ताक्षर किया, जिसके तहत दोनों देशों में अध्ययन, अनुसंधान और काम करने के लिए लोगों की पहुंच आसान होगी। ठीक है, दक्षिण अंडमान सागर में आए चक्रवाती तूफान मैंडूस का नामकरण संयुक्त अरब अमीरात के द्वारा किया गया। मैंडूस कहाँ पे आया था? दक्षिणी अंडमान सागर में, और इसका नामकरण यूएई द्वारा किया गया। ये तूफान भारत में सबसे पहले चेन्नई समुद्री तट से टकराया।
राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार की पहली भारत मध्य एशिया बैठक नई दिल्ली में आयोजित की गई। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार की पहली भारत मध्य एशिया बैठक नई दिल्ली में आयोजित की गई। बारह विश्व बारहवीं विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन फरवरी 2023 में फिजी में भारत के विदेश मंत्रालय द्वारा आयोजित किया जाएगा। उसके बाद है भारतीय रिजर्व बैंक ने मालदीव मौद्रिक प्राधिकरण के साथ मुद्रा अदला बदली के समझौते पर हस्ताक्षर किए, जिसके तहत मालदीव मौद्रिक प्राधिकरण आरबीआई से अधिकतम 200 मिलियन डॉलर तक की राशि किस्तों में निकाल सकता है। ठीक है, अगला आइए, आने वाली पीढ़ियों के लिए धूम्रपान पर प्रतिबंध लगने वाला न्यूजीलैंड दुनिया का पहला देश बन चुका है। तो पूरी तरह से धूम्रपान को प्रतिबंध न्यूजीलैंड ने कर दिया। संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद ने महिलाओं और लड़कियों के अधिकारों के व्यवस्थित उल्लंघन के कारण लैंगिक समानता के लिए लड़ने वाले संयुक्त राष्ट्र के प्रमुख वैश्विक आयोग से ईरान को बाहर कर दिया। मतलब संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद ने महिलाओं और लड़कियों के अधिकार के व्यवस्थित उल्लंघन के कारण लैंगिक समानता के लिए जो लड़ने वाला संयुक्त राष्ट्र के प्रमुख वैश्विक आयोग से ईरान को बाहर कर दिया। विश्व मलेरिया रिपोर्ट 2022 विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा जारी किया गया। किसके द्वारा? विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा मलेरिया रिपोर्ट जारी किया गया। इस रिपोर्ट के अनुसार मलेरिया के मामले की संख्या 2020 में 245 मिलियन से बढ़कर 2021 में दो मिलियन हो गई। ठीक है, और इसमें सर्वाधिक मामले नाइजीरिया में 27 परसेंट है, वहीं दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र के कुल मामले भारत के हिस्सा 79 प्रतिशत है। आगे देखिएगा, उत्तरी अमेरिका में आए बम चक्रवात ने संयुक्त राज्य अमेरिका एवं कनाडा के अधिकांश हिस्सों को प्रभावित किया। संयुक्त राज्य अमेरिका एवं कनाडा के हिस्सों को प्रभावित किया है। उत्तरी अमेरिका में आया था एक चक्रवात जिसका नाम बम है। ब्राजील के दिग्गज फुटबॉल खिलाड़ी पेले का बेरासी वर्ष की आयु में निधन हो गया। ये तीन बार विश्व कप जीतने वाले एकमात्र खिलाड़ी थे। कौन? पेले। ये उन्नीस में, उन्नीस सौ बासठ में और 1970 में ब्राजील को वर्ल्ड कप की जीत दिलाई थी। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन जिसको हम लोग आईएलओ बोलते हैं, ये सत्रहवीं एशिया और प्रशांत क्षेत्रीय बैठक सिंगापुर घोषणा को अपनाने के साथ संपन्न हुई। ठीक है, और इस घोषणा का उद्देश्य श्रम बाजार से जुड़ी चुनौतियों का समाधान करने के लिए सामाजिक संवाद सुनिश्चित करना और कोविड 19 महामारी, प्राकृतिक आपदा जैसे संकटों का समाधान खोजना है। तो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की सत्रहवीं एशियाई और प्रशांत क्षेत्रीय बैठक सिंगापुर घोषणा को अपनाने के साथ संपन्न हुई और इस घोषणा का उद्देश्य श्रम बाजार से जुड़ी चुनौतियों का समाधान करने के लिए सामाजिक संवाद सुनिश्चित करना और कोविड 19 महामारी, प्राकृतिक आपदाओं जैसे संकटों का समाधान खोजना है। अगला है फोर्ब्स की विश्व 100 सबसे शक्तिशाली महिला की सूची। फोर्ब्स हर साल हर बार जारी करता है और इस सूची में यूरोपीय आयोग के अध्यक्ष उर्सुला वॉन डेर लेयन शीर्ष स्थान पे है। फोर्ब्स की जो 100 विश्व की सबसे शक्तिशाली महिला की सूची है, इस सूची में यूरोपीय आयोग की अध्यक्ष उर्सुला वॉन डेर लेयन शीर्ष स्थान पे है और यह सूची में छह भारतीय महिलाओं को शामिल किया गया है। इनमें एक तो वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन है, बायोकॉन की कार्यकारी अध्यक्ष किरण मजुमदार शॉ हैं, उसके बाद नायका की संस्थापक फाल्गुनी नायर हैं, एच सी एल टेक के अध्यक्ष रोशनी नादर मल्होत्रा हैं और सेबी के अध्यक्ष माधवी पुरी बुच। ये सभी जो हैं इसमें भारतीय महिलाओं में शामिल हैं। भारतीय इस्पात प्राधिकरण के अध्यक्ष शोभा मंडल भी इसमें शामिल हैं। याद रखिएगा इन सभी का नाम। टाइम मैगजीन द्वारा 2022 पर्सन ऑफ द ईयर के रूप में यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की को चुना गया। अब आते हैं November 2022 के अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम की तरफ। बेस्ट कंट्रीज 2022, बेस्ट कंट्रीज 2022 की जो रैंकिंग है इसमें देखते हैं। USA News and World Report 2000 sorry USA News and World Report द्वारा जारी किया गया है बेस्ट कंट्रीज 2022 की रैंकिंग को। किसके द्वारा? USA News and World Report के द्वारा जारी किया गया। USA News and World Report में स्विट्जरलैंड पहले स्थान पे है, ठीक है, बेस्ट कंट्रीज में। भारत का स्थान इसमें इकतीसवां है कुल पचासी देशों में, और अंतिम स्थान पे बेलारूस है, अंतिम स्थान पे बेलारूस है। Asia university ranking 2023, Asia university ranking 2023 इसमें भा इसमें प्रथम स्थान पेकिंग विश्वविद्यालय चीन का है। किसका? पेकिंग विश्वविद्यालय चीन का। भारत के कुल 118 संस्थान शामिल हैं एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग में। भारतीय संस्थानों में आईआईटी बॉम्बे शीर्ष पर है, जिसका स्थान चालीसवां है। आईआईटी बॉम्बे का स्थान चालीसवां है और 200 में 19 भारतीय विश्वविद्यालय हैं। शीर्ष 200 में 19 भारतीय विश्वविद्यालय हैं।
हाल ही में पाकिस्तान सरकार ने 2027 से देश में ब्याज मुफ्त बैंकिंग प्रणाली को लागू करने की घोषणा की है। हाल ही में पाकिस्तान सरकार ने वर्ष 2027 से देश में ब्याज मुफ्त बैंकिंग प्रणाली को लागू करने की घोषणा की है। पहली बार अबू धाबी यानी यूएई में ग्लोबल मीडिया कांग्रेस कांग्रेस का आयोजन किया गया, जिसका थीम था shaping the future of the media industries. ये ग्लोबल मीडिया कांग्रेस 2022 का जो, सॉरी 2022 नहीं, मिस्टेक से निकल जा रहा है मुंह से। पहली बार अबू धाबी में ग्लोबल मीडिया कांग्रेस का आयोजन किया गया, जिसका थीम था shaping future for the media industries. ठीक है, अगला आता है कि 6 से लेकर 8 नवंबर 2022 को मिस्र के शर्म अल शेख में यूनिसेफ के कॉप 27 सम्मेलन का आयोजन किया गया। कॉप 27 का वर्ष 2023 में इसका आयोजन दुबई में किया गया, कॉप 27 याद रखिएगा। हाँ, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 इसे जर्मन वाच तथा institute of climate action network जारी करता है। ठीक है, इस शीर्ष स्थान तीन, इसमें शीर्ष स्थान की बात करें तो शीर्ष तीन स्थान रिक्त है इसमें, मतलब खाली है, ती, तीन स्थान, फर्स्ट सेकंड थर्ड पे कोई नहीं है। ठीक है, चौथे स्थान पे डेनमार्क है और भारत का स्थान सतासीवा है जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक में। 15 से 16 नवंबर को इंडोनेशिया के बाली में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया और इस सम्मेलन का theme recover to sorry recover together recover stronger, ये साथ में लिखा हुआ है, रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर था। और वर्ष 2023 में जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन भारत कर रहा है, ये 1 दिसंबर 2022 को भारत जी ट्वेंटी की अध्यक्षता ग्रहण किया। कब? 1 दिसंबर 2022 को। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ने 15 नवंबर 2022 को डे ऑफ 8 बिलियन के रूप में नामित किया, क्योंकि वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रोस्पेक्ट्स रिपोर्ट 2022 के अनुसार 15 नवंबर 2022 तक विश्व की जनसंख्या 8 अरब तक पहुंचने का अनुमान लगाया गया। तो इसकी अगर हम बात करें तो पंद्रह नवंबर 2022 को जो यूएन है इसने डे ऑफ 8 बिलियन के रूप में नामित किया। क्यों किया? क्योंकि वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रोस्पेक्ट्स रिपोर्ट 2022 के अनुसार 15 नवंबर 2022 तक जो विश्व की जनसंख्या है 8 अरब तक पहुंचने का अनुमान लगाया गया था। अगला आता है कि हाल ही में पूर्वी तिमोर को आसियान के ग्यारहवें सदस्य के रूप में शामिल करने पर सहमति व्यक्त की गई। हाल ही में पूर्वी तिमोर को आसियान के ग्यारहवें सदस्य के रूप में शामिल करने पर सहमति व्यक्त की गई। आसियान का गठन उन्नीस सौ सड़सठ में 10 सदस्यीय देश के रूप में हुआ था।
बाली में आयोजित जी ट्वेंटी समिट में ब्रिटिश प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ऋषि सुनक ने UK India young professional scheme की शुरुआत की और इसके तहत भारतीयों को दो साल तक यूके में काम करने का अवसर दिया जाएगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन अगला है आपका कि हाल ही में भारत को 2022-23 के लिए global partnership on artificial intelligence का अध्यक्ष चुना गया। हाल ही में भारत को 2022-23 के लिए global partnership on artificial intelligence का अध्यक्ष चुना गया। वर्तमान में जीपीएआई में 25 देश हैं जिसमें भारत भी शामिल है। हाल ही में ऑस्ट्रेलिया ने भारत के साथ मुफ्त व्यापार समझौतों को मंजूरी दी और 2 अप्रैल 2022 को भारत तथा ऑस्ट्रेलिया ने ECTA पर हस्ताक्षर किया। किसने? भारत और ऑस्ट्रेलिया ने। हवाई द्वीप में स्थित दुनिया का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी सबसे सक्रिय ज्वालामुखी जिसका नाम है मोना लोआ में 40 वर्ष के बाद ज्वालामुखी विस्फोट हुआ है। ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखने वाला प्रश्न है। 23 नवंबर 2022 को कंबोडिया में आसियान रक्षा मंत्रियों की बैठक का आयोजन किया गया, जिसे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने संबोधित किया। तो 23 नवंबर 2022 को कंबोडिया में आसियान रक्षा मंत्रियों की बैठक आयोजन किया गया, जिसे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने संबोधित किया। पहली बार विश्व मीडिया कांग्रेस का आयोजन अबू धाबी यूएई में किया गया। इसे भारत की ओर से सूचना प्रसारण मंत्रालय के सचिव अपूर्व चंद्रा ने संबोधित किया। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पूछा जा सकता है। जी सेवन ग्लोबल शील्ड पहल के तहत धन प्राप्त करने वाले पाकिस्तान तथा बांग्लादेश पहले देश बन गए और जी सेवन ग्लोबल शील्ड पहल का उद्देश्य आपदा से प्रभावित देशों की सहायता करना, जिसका अध्यक्ष जर्मनी है। तो जी सेवन ग्लोबल शील्ड पहल के तहत धन प्राप्त करने वाले पाकिस्तान तथा बांग्लादेश पहले देश बन गए और जी सेवन ग्लोबल शील्ड पहल का उद्देश्य आपदा से प्रभावित क्षेत्र आपदा से प्रभावित देशों की सहायता करना, जिसका अध्यक्ष जर्मनी है। कंबोडिया के नोम पेन्ह में चल रहे आसियान शिखर सम्मेलन के दौरान भारत ने कंबोडिया के साथ स्वास्थ्य, संस्कृति तथा वन्य जीवन क्षेत्र पर चार समझौते किए। किसने? भारत ने कंबोडिया के साथ, जो कि आसियान का सम्मेलन हो रहा है अभी कंबोडिया के नोम पेन्ह में। और भारतीय उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने बैठक में भाग लिया। भारतीय मूल की अरुणा मिलर अमेरिकी राज्य की मैरीलैंड की उपराज्यपाल बनने वाली पहली भारतीय अमेरिकी बन चुकी है। तो भारतीय भारतीय मूल की अरुणा मिलर अमेरिकी राज्य मैरीलैंड की उपराज्यपाल बनने वाली पहली भारतीय अमेरिकी बन चुकी है।
Cambridge dictionary sorry Cambridge dictionary ने होमर होमर को वर्ड ऑफ द ईयर 2022 घोषित किया है। किसने? कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने। हाल ही में न्यूजीलैंड के सुप्रीम कोर्ट ने 16 साल की उम्र में लोगों को वोट देने का अधिकार प्रदान किया है, जो कि हमारे भारत में 18 इयर्स है, वो वहाँ पे 16 इयर्स दिया गया है। हाल ही में चीन ने कतर के साथ दुनिया की सबसे लंबी गैस आपूर्ति समझौता पर हस्ताक्षर किया है। चीन ने कतर के साथ। अमेरिकी डिक्शनरी पब्लिशर मरियम वेबस्टर ने जो है वो गैस लाइटिंग 2022 के लिए वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया है, गैस लाइटिंग को। अमेरिकी डिक्शनरी पब्लिशर मरियम वेबस्टर ने गैस लाइटिंग को 2022 के लिए वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया है। एक November 2022 को अफ्रीकी देश घाना ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता ग्रहण की। किसने? घाना ने। हाल ही में हाल ही में जो है हाल ही में परमा क्राइसिस को Collins dictionary word of the year के रूप में चुना गया है, परमा क्राइसिस को। स्विट्जरलैंड में दुनिया का सबसे लंबा यात्री ट्रेन चलाया गया, जिसकी लंबाई दो किलोमीटर है, जिसमें सौ डब्बे हैं। तो स्विट्जरलैंड में दुनिया का सबसे लंबा ट्रेन चलाया गया, जिसकी लंबाई दो किलोमीटर है और इसमें सौ डिब्बे हैं, ठीक है। सेनेगल में आयोजित अफ्रीका में शांति और सुरक्षा पर डकार अंतर्राष्ट्रीय बैठक में भारत के विदेश राज्य मंत्री बी मुरलीधरन ने भाग लिया। किसने? बी मुरलीधरन ने। हाल ही में टेस्ला कंपनी के सीईओ एलन मस्क ने ट्विटर को 44 बिलियन डॉलर में खरीद लिया, ठीक है। हाल ही में भारत ने 2025 से हरित ऊर्जा के निर्यात हेतु सिंगापुर के साथ समझौता किया। तो ये आपका जो था अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम November दिसंबर का वो समाप्त होता है। अब आपका है रक्षा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी घटनाक्रम दिसंबर और November का, तो इसे भी देख लेते हैं। उसके बाद हम कुछ नियुक्तियां देखेंगे, फिर नियुक्तियां के साथ खेल से संबंधित देखेंगे, फिर महत्वपूर्ण पुरस्कार देखेंगे, ठीक है। तो भारतीय सेना के सुदर्शन चक्र कोर द्वारा राजस्थान में सुदर्शन प्रहार सुदर्शन प्रहार अभ्यास का आयोजन किया गया। भारतीय सेना के सुदर्शन चक्र कोर द्वारा राजस्थान में सुदर्शन प्रहार अभ्यास का आयोजन किया गया। टीबी का पता लगाने के लिए पुणे में स्थित माई लैब की परीक्षण किट केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन द्वारा अनुमति पाने वाली स्वदेशी पहली स्वदेशी परीक्षण किट बन चुकी है, ठीक है। टीबी का पता लगाने के लिए पुणे में स्थित माई लैब की परीक्षण किट केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन द्वारा अनुमति पाने वाली पहली स्वदेशी परीक्षण किट बन गई है।
नेक्स्ट है कि बांग्लादेश द्वारा आयोजित पहली अंतर्राष्ट्रीय फ्लीट रिव्यू आईएफआर 2022 में भारतीय नौसेना के जहाज कोची, कवरत्ती कवरत्ती एवं सुमेधा ने भाग लिया है। कवरत्ती और सुमेधा ने भाग लिया है। अंतर्राष्ट्रीय फ्लीट रिव्यू में भारतीय सेना के जहाज कोची, कवरत्ती और सुमेधा ने। नेक्स्ट है जो कि बांग्लादेश में आयोजित, बांग्लादेश द्वारा आयोजित किया गया है, याद रखिएगा। भारत की स्वदेशी निर्देशित स्टील्थ विध्वंसक आईएनएस मोरमुगाओ को अंडर नाइनटीन, सॉरी अंडर नाइनटीन नहीं, दिसंबर 19 दिसंबर को भारत की स्वदेशी निर्देशित स्टील विध्वंसक आईएनएस मोरमुगाओ को 19 दिसंबर को भारतीय नौसेना में मुंबई में कमीशन किया गया। ठीक है, कहाँ पे? तो भारत की स्वदेशी निर्देशित स्टील्थ विध्वंसक आईएनएस मोरमुगाओ को 19 दिसंबर को भारतीय नौसेना में मुंबई में कमीशन किया गया। कहाँ पे? मुंबई में। अगला आता है कि संयुक्त अरब अमीरात द्वारा राशिद रोवर को फ्लोरिडा के Cape Canaveral Space Force Station से सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया। यानी कि संयुक्त अरब अमीरात द्वारा राशिद रोवर को फ्लोरिडा के Cape Canaveral Space Force Station से सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया और ये अब तक का पहला अरब निर्मित चंद्र अंतरिक्ष यान है। भारत और कजाकिस्तान के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास काजिंद 2022 का छठा संस्करण 15 से 28 दिसंबर 2022 तक मेघालय में आयोजित किया गया। ठीक है, भारत और नेपाल के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास सूर्य किरण का सोलहवां संस्करण नेपाल में आयोजित किया गया। सोलहवां संस्करण सूर्य किरण भारत और नेपाल के बीच। 11 दिसंबर 2022 को जापानी अंतरिक्ष स्टार्टअप ने देश और एक निजी कंपनी का पहला चंद्रमा लैंडर लॉन्च किया। उसके बाद Hakuto R M I, Hakuto R M one नाम के मिशन को एक जापानी स्टार्टअप आई स्पेस ने लॉन्च किया है। किसने? तो एक जापानी स्टार्टअप आई स्पेस ने इसे लॉन्च किया है, याद रखिएगा। हाकुटो आर एम वन मिशन इसका नाम है। ठीक है, डीआरडीओ द्वारा परमाणु सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि फाइव का रात्रि परीक्षण एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से सफलतापूर्वक किया गया। डीआरडीओ द्वारा परमाणु सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि फाइव का रात्रि परीक्षण एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से सफलतापूर्वक किया गया। नेक्स्ट आता है कि भारत और फ्रांस के बीच हुए 36 राफेल लड़ाकू जेट विमान समझौते के तहत भारत ने सभी राफेल विमान प्राप्त कर लिया। ठीक है, मझगांव डॉक शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा निर्मित स्कॉर्पियन श्रेणी की पांचवी पनडुब्बी आईएनएस वागीर को भारतीय नौसेना को सौंप दिया गया, जिसे प्रोजेक्ट 75 के तहत बनाया गया था।
जिसे प्रोजेक्ट जिसे प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट 75 ये नाम है इसका, प्रोजेक्ट 75 बनाया गया था, ठीक है। भारतीय नौसेना द्वारा चेन्नई में लार्सन एंड डुब्रो, जिसको हम लोग एल एन टी बोलते हैं, L N T Larsen and Toubro की जहाज निर्माण सुविधा में स्वदेशी रूप से निर्मित जहाज आईएनएस अर्नाला को लॉन्च किया गया, आईएनएस अर्नाला को। चलिए अब हम थोड़ा सा इधर देख लेते हैं, उसके बाद आपका फिर नवंबर का आ, देखेंगे, ठीक है। इसरो द्वारा भारत का पहला मानव अंतरिक्ष मिशन गगनयान 2024 में लॉन्च किया जाएगा। किसके द्वारा? इसरो के द्वारा। भारतीय सेना द्वारा अहमदाबाद कैंट में पहले थ्री डी प्रिंटेड घर का उद्घाटन किया गया। भारतीय सेना द्वारा अहमदाबाद कैंट में पहले थ्री डी प्रिंटेड घर का उद्घाटन किया गया। अमेरिका के कैलिफोर्निया स्थित लॉरेंस लिवरमोर नेशनल लेबोरेटरी के शोधकर्ता ने हाल ही में एक ऐतिहासिक परमाणु संलयन सफलता की घोषणा की है। अमेरिका के कैलिफोर्निया में स्थित लॉरेंस लिवरमोर नेशनल लेबोरेटरी के शोधकर्ता ने हाल ही में एक ऐतिहासिक परमाणु संलयन सफलता की घोषणा की। चलिए अब नवंबर 2022 को देखिए। भारत का पहला निजी रूप से विकसित रॉकेट विक्रम एस आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया गया, जिसे हैदराबाद स्थित स्काई रूट एरोस्पेस द्वारा लॉन्च किया गया। किसे? विक्रम एस को। सी विगली सी विगली 22 एक्सरसाइज, क्या नाम है इसका? सी विगली 22 एक्सरसाइज। भारतीय नौसेना ने 15 से 16 नवंबर को तटरक्षक अभ्यास सी विजली 2022 का आयोजन किया। 16 नवंबर को नासा द्वारा चंद्रमा के लिए मिशन आर्टेमिस फर्स्ट को सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया, आर्टेमिस फर्स्ट को। गरुड़ शक्ति युद्धाभ्यास, गरुड़ शक्ति युद्धाभ्यास भारत और इंडोनेशिया के सेनाओं के बीच 21 नवंबर को इंडोनेशिया में द्विपक्षीय अभ्यास का आयोजन किया गया। उसके बाद है इसरो ने P S L V C चौवन के जरिए अर्थ ऑब्जर्वेशन सिक्स यानी ई ओ एस सिक्स तथा एट नैनो सैटेलाइट लॉन्च किया और ई ओ एस सिक्स महासागरों की निगरानी के लिए लॉन्च की गई ओशन सेट श्रृंखला की तीसरी पीढ़ी का उपग्रह है। कौन? ई ओ एस सिक्स। उसके बाद है आस्ट्रा हिंद 2022 अभ्यास। आस्ट्रा हिंद 2022 ये आस्ट्रा से आपका स्पष्ट है, भारत और ऑस्ट्रेलिया की सेनाओं के बीच राजस्थान में युद्धाभ्यास का आयोजन किया गया। हरिमऊ शक्ति 2022, हरिमऊ शक्ति 2022 भारत और मलेशिया के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास आयोजित मलेशिया में किया गया। नसीम अल बहर युद्धाभ्यास 2022, नसीम की बात करें तो ये भारत और ओमान के नौसेनाओं के बीच ओमान तट पर युद्धाभ्यास का आयोजन किया गया।
समन्वय 2022 ये 28 से लेकर 30 नवंबर को आगरा में संयुक्त मानवीय सहायता और आपदा राहत अभ्यास का आयोजन किया गया, समन्वय 2022। नेक्स्ट है 21 नवंबर 2022 को भारतीय सेना के पश्चिमी कमान ने राजस्थान में एकीकृत अग्निशक्ति अभ्यास शत्रुनाश का आयोजन किया, शत्रुनाश का। चलिए आप देखते हैं, इधर थोड़ा सा बचा हुआ है उसे देख लेते हैं। ऑपरेशन सी स्वाड, ये जो है भारतीय नौसेना के आईएनएस त्रिकंद ने अरब सागर में आयोजित समुद्री अभ्यास में भाग लिया। ऑपरेशन सी सेक्योर्ड भारतीय नौसेना के आईएनएस त्रिकंद ने अरब सागर में आयोजित समुद्री अभ्यास में भाग लिया। भारतीय नौसेना ने मुंबई में अपतटीय सुरक्षा अभ्यास प्रस्थान का आयोजन किया, अपतटीय सुरक्षा अभ्यास प्रस्थान का। तेलंगाना के हैदराबाद में भारत की पहली एकीकृत रॉकेट सुविधा स्काई रूट एरोस्पेस द्वारा स्थापित की जाएगी। तेलंगाना के हैदराबाद में भारत की पहली एकीकृत रॉकेट सुविधा स्काई रूट एरोस्पेस द्वारा स्थापित की जाएगी। ठीक है। भारतीय नौसेना ने सर्वेक्षण पोत इक्षक इक्षक को चेन्नई में लॉन्च किया और इक्षक का निर्माण G R S C L N T द्वारा किया जा रहा है। चार सर्वे वेसल्स प्रोजेक्ट के तहत किया गया है। हाल ही में उत्तर कोरिया ने मास्टर मिसाइल होसंगू 17 को लॉन्च किया है। किसने? उत्तर कोरिया ने। भारतीय वायुसेना ने महाराष्ट्र के नागपुर में एयर फेस्ट 2022 का आयोजन किया। किसने? तो भारतीय वायुसेना ने महाराष्ट्र के नागपुर में एयर फेस्ट 2022 अभ्यास का आयोजन किया। हाल ही में एलन मस्क की कंपनी स्पेस एक्स ने फ्लोरिडा के कैनेडी स्पेस सेंटर से दुनिया का सबसे शक्तिशाली रॉकेट फाल्कन हैवी लॉन्च किया। डीआरडीओ ने उड़ीसा तट से अब्दुल कलाम द्वीप से सॉरी डीआरडीओ ने उड़ीसा तट के अब्दुल कलाम द्वीप से अग्नि प्राइम बैलिस्टिक मिसाइल का तीसरा सफल परीक्षण किया है। डीआरडीओ ने उड़ीसा तट के अब्दुल कलाम द्वीप से अग्नि प्राइम बैलिस्टिक मिसाइल का तीसरा सफल परीक्षण किया है। पाँच से सात नवंबर को इसरो द्वारा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के सहयोग से देहरादून में आकाश तत्व पर पहला सम्मेलन आकाश फॉर लाइफ सम्मेलन किया गया। आकाश तत्व पर पहला सम्मेलन जिसका नाम है आकाश फॉर लाइफ सम्मेलन किया गया। उद्देश्य क्या है? जो अंतरिक्ष जो अंतरिक्ष है उस अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में भारत की प्रगति को बढ़ावा देना। ठीक है, अगला देखिएगा गरुड़ सेवन। गरुड़ सेवन भारत और फ्रांस के वायुसेना के बीच 26 अक्टूबर से 12 नवंबर तक जोधपुर में इस अभ्यास का आयोजन किया गया गरुड़ सेवेंथ का।
अगला है आपका भारत, तंजानिया और मोजाम्बिक की नौसेनाओं के बीच पहली बार त्रिपक्षीय युद्धाभ्यास का आयोजन तंजानिया में किया गया और इसमें भारतीय नौसेना के जहाज आईएनएस तरकस ने भाग लिया। चलिए अब आगे देखते हैं। अगला आपका है इधर जो कि प्रमुख नियुक्तियां हैं November से लेकर December 2022 तक में जितने भी नियुक्तियां हुई है दोस्तों इसे हम देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम राजीव लक्ष्मण की बात करते हैं। राजीव लक्ष्मण ये राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के अध्यक्ष बनाए गए हैं। राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के अध्यक्ष राजीव लक्ष्मण करिंदकर बने हैं। पूरा नाम इस, इनका है करिंदकर। हंसराज अहीर, हंसराज अहीर जो हैं एनसीबीसी के अध्यक्ष बने हैं, यानी राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष हंसराज अहीर बने हैं, ठीक है। डीना बोलुआर्ट, डीना बोलुआर्ट पेरू की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। डीना बोलुआर्ट पेरू की पहली महिला राष्ट्रपति। एन चंद्रशेखरन ये बी ट्वेंटी के बी ट्वेंटी इंडिया के अध्यक्ष बने हैं एन चंद्रशेखरन। सुखविंदर सिंह सुक्खू, सुखविंदर सिंह सुक्खू हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री बनाए गए हैं। सुखविंदर सिंह सुक्खू याद रखिएगा। केबी साजी, केबी साजी जो है नाबार्ड के अध्यक्ष बने हैं। केबी साजी नाबार्ड के अध्यक्ष बने हैं। लियो बराडर, लियो बराडर आयरलैंड के प्रधानमंत्री बने हैं। लियो वराडकर, लियो वराडकर आयरलैंड के प्रधानमंत्री हैं। पुष्प कमल दहल प्रचंड नेपाल के प्रधानमंत्री हैं। पुष्प कमल दहल प्रचंड नेपाल के प्रधानमंत्री बने हैं। सितवनी राबुका, सितवनी राबुका फिजी के प्रधानमंत्री हैं। सितवनी राबुका फिजी के प्रधानमंत्री। अनिल कुमार लाहोटी ये रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष और सीईओ बने हैं, याद रखिएगा अनिल कुमार लाहोटी। बेंजामिन नेतन्याहू ये इजराइल की प्रधानमंत्री बनी है बेंजामिन नेतन्याहू। अनवर इब्राहिम मलेशिया के प्रधानमंत्री बनाए गए हैं अनवर इब्राहिम। पीटी उषा भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष बनी है पीटी उषा। कासिम जोमार्ट टोकायेव ये कजाकिस्तान के राष्ट्रपति हैं। कासिम जोमार्ट टोकायेव कजाकिस्तान के राष्ट्रपति। अरुण गोयल ये भारत के चुनाव आयुक्त नियुक्त हुए हैं अरुण गोयल। और अन्य चुनाव आयुक्त की बात करें तो अन्य चुनाव आयुक्त में अनूप चंद्र पांडे और मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार हैं। तो भारत के चुनाव आयुक्त पूछे तो अरुण गोयल बने हैं, अन्य चुनाव आयुक्त पूछे तो अनूप चंद्र पांडे हैं और मुख्य चुनाव आयुक्त पूछे तो राजीव कुमार हैं। अगला है अरुण कुमार सिंह जो है वो ओएनजीसी के अध्यक्ष बने हैं। अनूर अनूर सॉरी अरुण कुमार सिंह, अरुण कुमार सिंह ओएनजीसी के अध्यक्ष। सीवी आनंद बोस पश्चिम बंगाल के राज्यपाल, जो कि पहले यशवंत सिंह थे वो अब राज्यपाल बन चुके हैं, तो सीवी आनंद बोस बने हैं पश्चिम बंगाल के राज्यपाल।
सीवी आनंद बोस, ठीक है। अगला देखते हैं डॉक्टर अरविंद विरमानी। डॉक्टर अरविंद विरमानी नीति आयोग के पूर्णकालिक सदस्य हैं। डॉक्टर अरविंद विरमानी नीति आयोग के पूर्णकालिक सदस्य। नताशा पीरक मुसर ये स्लोवेनिया की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। नताशा पीरक मुसर स्लोवेनिया की पहली महिला राष्ट्रपति। ग्रेग बर्कले अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष चुने गए हैं पुनः दोबारा से ग्रेग बर्कले। तैयब इकाराम ये अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष हैं। तैयब इकाराम अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष। असीम मुनीर पाकिस्तान का नया सेना प्रमुख बना है। असीम मुनीर पाकिस्तान का नया सेना प्रमुख। नीरज चोपड़ा को स्विट्जरलैंड के फ्रेंडशिप एम्बेसडर बनाया गया है नीरज चोपड़ा को। मैरी कॉम आई ओ ए की एथलीट कमेटी की अध्यक्ष बनी है मैरी कॉम। टीबी उन्मूलन की अगर हम बात करें, टीबी उन्मूलन कार्यक्रम निक्षय मित्र की ब्रांड एम्बेसडर दीपा मलिक बनी है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अब अगला क्या है आपका, अब एक पेज ये बचा हुआ है प्रमुख खेल घटनाक्रम जो इधर हम देखेंगे। सबसे पहले नेत्र नेत्रहीनों के लिए तीसरा टी ट्वेंटी विश्व कप कहाँ पे आयोजन किया गया? भारत में। नेत्रहीनों के लिए तीसरा टी ट्वेंटी विश्व कप भारत में आयोजन किया गया, भारत में आयोजित हुआ और भारत ही विजेता बना। बांग्लादेश इसका उपविजेता बनता है, ठीक है। विजय हजारे ट्रॉफी 2022, विजय हजारे ट्रॉफी 2022 का विजेता सौराष्ट्र था और उपविजेता महाराष्ट्र है। सौराष्ट्र विजेता और महाराष्ट्र उपविजेता बना। फीफा विश्व कप 2022, फीफा विश्व कप 2022 का आयोजन कतर में किया गया। शुभंकर इसका लाइव था, शुभंकर लाइव था फीफा विश्व कप का। विजेता अर्जेंटीना बना है तीसरी बार, दो उन्नीस सौ अठहत्तर में बना था, फिर 1986 में और अभी 2022 में तीसरी बार अर्जेंटीना फीफा विश्व कप का विजेता बनता है। फ्रांस इसका उपविजेता था, फीफा विश्व कप का फ्रांस उपविजेता। गोल्डन बूट, जो गोल्डन बूट है वो किलियान एम्बाप्पे को मिला है। गोल्डन ग्लव्स के लिए एमिलियानो मार्टिनेज बने हैं और गोल्डन बॉल लियोनल मेसी हैं। गोल्डन बॉल के लिए लियोनल मेसी, गोल्डन ग्लव्स के लिए एमिलियानो मार्टिनेज और गोल्डन बूट के लिए किलियान एम्बाप्पे। अब प्रो कबड्डी लीग सीजन नाइन को देखिए। प्रो कबड्डी लीग सीजन नाइन के विजेता जयपुर पिंक पैंथर्स रहा है और उपविजेता पुनेरी पलटन रहा है। Jaipur Pink Panthers pro kabaddi league season nine का विजेता, पुनेरी पलटन इसका उपविजेता। डेविस कप की बात करें तो विजेता डेविस कप का कनाडा है और उपविजेता ऑस्ट्रेलिया। कनाडा और ऑस्ट्रेलिया के बीच हुआ जिसमें कनाडा जो है इसका डेविस कप का विजेता बनता है।
ICC T twenty world cup, ICC T twenty world cup 2022 इस ये जो था आठवां संस्करण था, 16 अक्टूबर से 13 नवंबर तक ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किया गया। विजेता इंग्लैंड बनता है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का और पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का और उपविजेता पाकिस्तान। ठीक है, आगे देखते हैं इधर, फिर उसको देखेंगे। अंतर, एक मिनट, इधर से ही स्टार्ट करेंगे ना, हाँ यहीं से है। अन्य खेल घटनाक्रम को एक बार देख लीजिए। अन्य खेल क्रम, अन्य खेल घटनाक्रम में कोलंबिया में आयोजित विश्व भारत्तोलन चैंपियनशिप 2022 में मीराबाई चानू ने रजत पदक जीता। तो कोलंबिया में आयोजित विश्व भारत्तोलन चैंपियंस 2022 में मीराबाई चानू ने रजत पदक जीता। 16 वर्षीय मुंबई की खिलाड़ी आदित्य मित्तल ने भारत के 77वें शतरंज ग्रैंड मास्टर बनी। कौन? आदित्य मित्तल भारत की 77वें ग्रैंड मास्टर बनी है। Deepika Padukone FIFA world cup 2022 के फाइनल मैच की ट्रॉफी का अनावरण करने वाली पहली ग्लोबल स्टार बन गई। कौन? दीपिका पादुकोण। ईशान किशन एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में दोहरा शतक लगाने वाले चौथे भारतीय बन गए और पांचवें भारतीय शुभमन गिल बन चुके हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में दोहरा शतक लगाने वाले चौथे भारतीय पूछे तो कौन बने? चौथे भारतीय ईशान किशन और पांचवें भारतीय शुभमन गिल बने। भोपाल में आयोजित राष्ट्रीय निशानेबाजी चैंपियनशिप में मनु भाकर ने 10 मीटर पिस्टल जूनियर महिला स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीती। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ द्वारा ईगा स्विटेक और राफेल नडाल को 2022 आईटीएफ वर्ल्ड चैंपियंस के रूप में नामित किया गया। किसे? ईगा स्विटेक और राफेल नडाल को अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ के द्वारा। नेक्स्ट है आपका कि स्पेन में आयोजित F I H F I H महिला नेशंस कप हॉकी 2022 का खिताब भारत ने स्पेन को हराकर जीता। महिला नेशंस कप हॉकी 2022 का खिताब भारत ने स्पेन को हराकर जीता। वर्ष 2022 में नीरज चोपड़ा दुनिया के सबसे अधिक लिखे जाने वाले एथलीट बन चुके हैं। ऑस्ट्रेलिया में आयोजित फीना वर्ल्ड स्विमिंग चैंपियंस 2022 में भारत की चाहत अरोरा ने 50 मीटर ब्रेस्ट स्ट्रोक में राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया। किसने? तो चाहत अरोरा ने। ये जो है एक स्विमिंग चैंपियंस है। उसके बाद है जी सीनियर एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 28 मार्च से 2 अप्रैल 2023 को नई दिल्ली में आयोजित किया गया। सीनियर एशिया कुश्ती चैंपियनशिप नई दिल्ली में। इंग्लैंड के ऑलराउंडर सैम करन आईपीएल 2023 की नीलामी में अब तक सबसे महंगे खिलाड़ी बने, जिन्होंने पंजाब किंग्स से साढ़े अट्ठारह करोड़ पर बोली लगाकर खरीद लिया गया है। किसे? सैम करन को।
कजाकिस्तान में आयोजित विश्व वेल्टज शतरंज चैंपियनशिप में भारत के कोनेरू हम्पी ने महिला वर्ग में रजत पदक जीता। कोनेरू हम्पी ने, जो कि कजाकिस्तान में आयोजित किया गया था विश्व वेल्टज शतरंज चैंपियनशिप। 20 नवंबर को कतर में फीफा वर्ल्ड कप 2022 की शुरुआत की गई। कहाँ पे? तो कतर में। उसके बाद जर्मनी और कोस्टा रिका के बीच होने वाले मैच में स्टेपनी स्टेपनी फ्रापार्ड पहली महिला रेफरी बनेगी। ठीक है। विजय हजारे ट्रॉफी एक दिवसीय क्रिकेट मैच में महाराष्ट्र के कप्तान ऋतुराज गायकवाड़ ने उत्तर प्रदेश के खिलाफ एक ओवर में सात छक्के लगाकर वर्ल्ड रिकॉर्ड दर्ज किया। फिर से रिपीट करती हूँ, विजय हजारे ट्रॉफी जो एक दिवसीय क्रिकेट मैच में महाराष्ट्र के कप्तान ऋतुराज गायकवाड़ ने उत्तर प्रदेश के खिलाफ एक ओवर में सात छक्के लगाकर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। थाईलैंड के बैंकॉक में आयोजित I T F A double T U Asian cup tournament में मनिका बत्रा कांस्य पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी। भारतीय टेबल टेनिस खिलाड़ी अचंता शरत कमल 2022 से 26 के लिए अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ के एथलीट आयोग के लिए चुने जाने वाली देश की पहले खिलाड़ी बन गई अचंता शरद कमल। 2024 में अंडर 19 पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की मेजबानी श्रीलंका को सौंपी गई और 2025 में अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का आयोजन मलेशिया और थाईलैंड में किया जाएगा। तो 2025 में जो अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होगा इसका आयोजन मलेशिया और थाईलैंड में, और 2024 में अंडर 19 पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की मेजबानी श्रीलंका। ठीक है। वर्ष 2023 में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की मेजबानी उत्तर प्रदेश करेगा। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की मेजबानी। वर्ष 2000 वर्ष 2023 में आईबीए महिला वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप की मेजबानी भारत को सौंपी गई। आईबीए महिला वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप की मेजबानी। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में 4000 रन बनाने वाले विराट कोहली पहले खिलाड़ी बने। किसने? Virat Kohli T twenty world cup में 4000 रन बना चुके हैं। उसके बाद है जॉर्डन के अम्मान में आयोजित एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप में भारतीय मुक्केबाज लवलीना बोरगोहेन ने स्वर्ण पदक जीता। जॉर्डन के अम्मान में आयोजित एशियाई मुक्केबाज चैंपियनशिप में भारतीय मुक्केबाज लवलीना बोरगोहेन ने स्वर्ण पदक जीता। ठीक है, उसके बाद आइए आपका चर्चित पुरस्कार है जो कि अब एक लास्ट टॉपिक है आपका, इसे हम देख लेते हैं। साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022। साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 को अगर देखेंगे तो हिंदी में दिया गया है बद्री नारायण को, जिनकी कविता है तुमड़ी के शब्द। तुमड़ी के शब्द के लिए बद्री नारायण को हिंदी में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया। मैथिली में अजीत आजाद को, जिनकी कविता है पेन ड्राइव में पृथ्वी। ठीक है, अजीत आजाद पेन ड्राइव में पृथ्वी के लिए मैथिली भाषा के लिए।
अंग्रेजी में दिया गया अनुराधा राय को, जिनकी उपन्यास है all the like all the lives we never live. उसके बाद उर्दू के लिए अनीस अशफाक को दिया गया, अनीस अशफाक को, जिनकी उपन्यास है ख्वाब शराफ। ठीक है, अगला है जेसीबी साहित्य पुरस्कार 2022। जेसीबी साहित्य में खालिद जावेद द्वारा लिखित पुस्तक द पैराडाइज ऑफ फूड को दिया गया। खालिद जावेद द्वारा लिखी गई पुस्तक द पैराडाइज ऑफ फूड को जे जेसीबी साहित्य पुरस्कार दिया गया। गांधी मंडेला पुरस्कार 2022 ये दिया गया हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल सत्येंद्र सॉरी हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर ने दलाई लामा को इस पुरस्कार से सम्मानित किया। इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2022। इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार ये प्रथम संस्था को शिक्षा के क्षेत्र में काम करने के लिए पुरस्कार दिया गया, प्रथम संस्था को। तिरपनवा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2022 ये 20 से 28 नवंबर को गोवा में आयोजित किया गया। तिरपनवा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव। Satyajit Ray life time achievement award Carlos Saura को दिया गया और Indian film personality of the year Chiranjeevi को दिया गया। Indian film personality of the year Chiranjeevi को। बेस्ट फिल्म के लिए गोल्डन पीकॉक पुरस्कार आई हैव इलेक्ट्रिक्स ड्रीम्स जो स्पेनिश फिल्म है उसे दिया गया, आई हैव इलेक्ट्रिक्स ड्रीम. और ईरानी फिल्म नरगेसी के निर्देशक पायम अस्कंदरी को यूनेस्को गांधी पुरस्कार दिया गया। ठीक है, अब देखिएगा बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ये माधव हारा को उनके साहित्य पचरंग चोला पहर सखीरी के लिए दिया गया, माधव हाड़ा को। और स्थापना किया गया था बिहारी पुरस्कार का उन्नीस सौ इक्यानवे में, जो कि के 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 बिरला फाउंडेशन द्वारा दिया जाता है और राजस्थानी लेखक को यह पुरस्कार दिया जाता है। ठीक है, अब देखिएगा अन्य पुरस्कार के बारे में। लंदन में आयोजित विश्व बैंकिंग शिखर सम्मेलन में केनरा बैंक ने भारत खंड के लिए bankers bank of the year पुरस्कार 2022 जीता। किसने? केनरा बैंक ने। उसके बाद है तेलंगाना में आयोजित सॉरी तेलंगाना में स्थित एक स्टार्टअप खेती को और अर्थ शॉट पुरस्कार 2022 प्रदान किया गया। तेलंगाना में स्थित एक स्टार्टअप खेती को अर्थ शॉट पुरस्कार 2022 प्रदान किया गया। सोनाक्षी सिन्हा को पेटा इंडिया 2022 का पर्सन ऑफ द ईयर का खिताब प्रदान किया गया। चमड़े के खिलाफ अभियान के लिए उन्हें यह खिताब जो है दिया गया सोनाक्षी सिन्हा को पेटा इंडिया द्वारा। मिसेज वर्ल्ड 2022 का खिताब भारत की सरगम कौशल जो जम्मू कश्मीर की हैं उन्होंने जीता है मिसेज वर्ल्ड 2022 का खिताब। और भारत ने 21 वर्ष के बाद मिसेज वर्ल्ड का खिताब जीता है।
2001 में आदिति गोवित्रीकर ने जीता था, ठीक है। भारतीय लेखक सुदीप सेन और शोभना कुमार को संयुक्त रूप से रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2021-22 प्रदान किया गया। किसको? शोभना कुमार और सुदीप सेन।
यूनेस्को ने एशिया प्रशांत पुरस्कार समारोह 2022 में छत्रपति शिवाजी महाराज वास्तु संग्रहालय की सांस्कृतिक विरासत संरक्षण के लिए ऑर्डर ऑफ एक्सीलेंस से सम्मानित किया है। तो किसे किया है? यूनेस्को ने जो है एशिया प्रशांत पुरस्कार समारोह 2022 में छत्रपति शिवाजी महाराज वास्तु संग्रहालय को संस्कृति विरासत संरक्षण के लिए ऑर्डर ऑफ एक्सीलेंस से सम्मानित किया है, छत्रपति शिवाजी महाराज वास्तु संग्रहालय को, ठीक है। अगला है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी यूएनईपी ने भारतीय जीव विज्ञानी पूर्णिमा देवी बर्मन को आर्द्रभूमि संरक्षण के लिए चैंपियन ऑफ द अर्थ से सम्मानित किया है। पूर्णिमा देवी बर्मन को आर्द्रभूमि पक्षी संरक्षण के लिए चैंपियन ऑफ द अर्थ से सम्मानित किया है। किसने? संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने। भारतीय जीव विज्ञानी है ये पूर्णिमा देवी को, ठीक है। भारतीय मूल के नोबेल पुरस्कार विजेता प्रोफेसर वेंकी रामकृष्णन ने यूके के ऑर्डर ऑफ मेरिट से सम्मानित किया गया। भारतीय मूल के नोबेल पुरस्कार विजेता हैं प्रोफेसर वेंकी रामकृष्णन को यूके के ऑर्डर ऑफ मेरिट से सम्मानित किया गया, ठीक है। भारतीय मूल के कार्यकर्ता अमर सिंह को Australia of the year award 2023 से सम्मानित किया गया। ये अवार्ड बाढ़, जंगल की आग और उत्तेजना के दौरान समुदाय का समर्थन करने के लिए दिया गया है। तो भारतीय मूल के कार्यकर्ता अमर सिंह को ऑस्ट्रेलियन ऑफ द अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया, ठीक है। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2022 की घोषणा के अनुसार अचंता शरद कमल को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया। साथ ही 25 खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। तो अचंता शरद कमल को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2022 की जो घोषणा की गई थी उसके अनुसार, और साथ ही 25 खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। हाल ही में हरियाणा को कृषि अनुकूल नीतियों के लिए India agri business best state award से सम्मानित किया गया। हाल ही में हरियाणा को कृषि अनुकूल नीतियों के लिए India agri business best state award से सम्मानित किया गया। सऊदी अरब में आयोजित Red Sea international film festival में भारतीय अभिनेता शाहरुख खान को ग्लोबल आइकन अवार्ड से सम्मानित किया गया। सऊदी अरब में आयोजित Red Sea international film festival में भारतीय अभिनेता शाहरुख खान को ग्लोबल आइकन अवार्ड से सम्मानित। भारतीय सेना के प्रमुख जनरल मनोज पांडे को भारत और फ्रांस के बीच सैन्य सहयोग बढ़ाने के लिए पेरिस में गार्ड ऑफ ऑनर से सम्मानित किया गया, ठीक है। गार्ड ऑफ ऑनर से मनोज पांडे जो कि हमारे भारत के भारतीय सेना प्रमुख हैं जनरल मनोज पांडे। इन्हें भारत और फ्रांस में सैन्य सहयोग बढ़ाने के लिए पेरिस में गार्ड ऑफ ऑनर से सम्मानित किया गया। हाल ही में फिक्की द्वारा राजेंद्र पवार को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया। हाल ही में फिक्की द्वारा राजेंद्र प्रसाद राजेंद्र पवार को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया। हाल ही में फिक्की द्वारा राजेंद्र पवार को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया। ठीक है, तो ये था आपका वन लाइनर जो कि November और दिसंबर दो महीने का कंप्लीट हो गया है। तो अब आपका जो बुक था जो कि November 2021 से November 2021 से November 2022 तक का जो करंट अफेयर का EduTeria का बुक था वो फाइनली आपका कंप्लीट हो चुका है। जितने भी बचे हुए थे सारे को सर पीडीएफ के माध्यम से आप सभी के लिए प्रोवाइड कर दिए हैं। तो इसमें आपने मैक्सिमम जो इम्पोर्टेंट टॉपिक था सभी को आप लोगों ने देख लिया। तो उम्मीद करते हैं कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो ज़रूर लाइक कर देंगे। जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। और इसी के साथ हम यहीं पे वीडियो को समाप्त करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।